13 दिसंबर की सुरक्षा और लंगन की घटना पर केंद्रे ग्रेमंत्री अमिच्छा के बयान की मांग को लेकर विरोध प्रदाशन और नारे लगाने के बाद पिछले हफते में कुल 143 विपक्षी सांसदों को संसद के दोनों सदों से निलंबित कर दिया गया जिसे लेकर कॉंग्रिस समित विपक्ष ने इस कदम को ताना शाही बताया है और कहा है कि सिदेश की लोगतांतिक सत्भावना को ठेज पहुची है संसद के अंदर सवाल पूछना सांसदों का अधिकार है वही दिल्ली कॉंग्रिस प्रमुक अर्विंदर सिंग लवली ने कहा कि विरोध प्रदर्शन के दोरान शहर के विबिन हिस्सों से बड़ी संख्या में लोग अलोकतांतिक कदम के खिलाफ आवाज उठाएंगे जबकि दिल्ली कॉंग्रिस की प्रवक्ता मुकेश शर्मा ने कहा कि निलिम्बित किये गए संसदों सहित अधिकांश भार्टी ब्लॉक नीता शुकुरवार को प्रदर्शन में भाग ले रहे है वही संसदों के निलंबन पर इंडिया ब्लॉक के जंतर्बंतर विरोत्वार समाजवादी पार्टी के संसद राम वुपाल यादव ने क्या कहा सुनिए तो जितने बड़े पहँआने पर संसदों का निलंबन किया गया वो अलोक तांतिक तो था ही और इस उद्देश से किया गया कि संसद में जो सुरक्षा में चूक होई है जो सेंध लगा है उसके असली दोसी जो बीजेपी का एंपी है उसका नाम कहीं सامने नाने पाए और अगर बیان दिया जाएगा तो नाम आएगा तो बियाँ नहीं दिया क्या है यही मांग थी बेपक्च खी और इस मांग जाइज मांग को लेकर जब जब लोगों ने सवाल जिन जिन एमपीज ने सवाल उठाया उन सब को एक एक करके निलम्मित कर दिया गया है और निलम्मन का बाद जो बहुत महत्पूर्ण बिल थे जन्होंने पूरे सिस्टम को बदलने की कोशिश की है लोगों के नांगरिकों के मौलिक अदिकारों को बहुत आसानी से छिनने का प्रियास किया है CRPC, IPC और निन अभीजेंस एक में संसोधन करके और IT एक्ट पास करके कि आपका फोन है कोई है किसी को भी गॉर्मेंट किसी के भी फोन को कभी भी टेप कर सकती है कोई अब बाधा सरकार के पास नहीं है आपकी कोई निजता का सुप्रीम कोट ने कहा था कि निजता का अदिकार मौलिक अदिकार है उसको भी आसानी से छिनने का काम इन तीन दिन में हो गया कानून मना के तो यह बहुत ही दुरभागिपूर है हम कहां जा रहे हैं देश की जनता यह जाने यह बताने के लिए आज हम भी जा रहे हैं अभी हर जगह बिरोध है